Hello and welcome. We are learning AWS IAM और आज हम IAM के डॉन के बारे में बात करेंगे, जो है हमारा Root User account. आपको मालूम ही है कि Root User account के पास अनलिमिटेड पावर होता है और अगर आपके रूट account का पावर किसी और ने ले लिया, यानी कि अगर आपका रूट account हैक हो गया, तो आप तकलीफ में 100% आ जाओगे। और इसलिए AWS ने कई सारी Best Practices हमें दी है रूट account को मैनेज करने के लिए, और उसी Best Practices के बारे में हम आज बात करने वाले हैं। So let's start this. सबसे पहले वहां पे 10-12 Best Practices है, हम मेन 5 Best Practices के बारे में बात करेंगे और उसमें सबसे पहली बेस्ट प्रैक्टिस है इनेबल Multi-Factor Authentication. जब हमने IAM user बनाया था तभी मैंने आपको बताया था कि हमें Multi-Factor Authentication इनेबल कर लेना चाहिए। इवन आप कुछ भी यूज करते हो Multi-Factor Authentication इनेबल कर लो, खास करके अगर आप व्हाट्सएप यूज करते हो या फेसबुक यूज करते हो तो प्लीज Multi-Factor Authentication इनेबल कर ही लो, क्योंकि वो ऑलवेज हमें एक्स्ट्रा लेयर ऑफ सिक्योरिटी देता है। यहाँ पे हम Root User की बात कर रहे हैं तो Root User के लिए भी Multi-Factor Authentication इनेबल करना चाहिए। IAM के लिए मैंने आपको बताया था कि कहां से हम करेंगे, पर प्रैक्टिकली मैंने आपको नहीं दिखाया था। आज इस वीडियो में हम प्रैक्टिकली Multi-Factor Authentication इनेबल करते हैं अपने Root User account के लिए। तो सबसे पहली बात, always enable Multi-Factor Authentication for your root user. MFA adds extra layer of security by requiring second form of verification beyond just a password. Okay? तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, प्रैक्टिकली देख लेते हैं। सबसे पहले हमें जाना पड़ेगा AWS console पे, यहां पे है IAM। अब देखिए यहां पे सिक्योरिटी रिकमेंडेशन में ही मुझे यहां पे आ रहा है add multi factor for your root user account. शायद आपको ना भी आ रहा हो तो, तो यहां पे Multi-Factor Authentication करने के लिए ये शॉर्टकट तो है, पर एक दूसरा रास्ता भी है। आप अपने account में जाओ और वहां पे आपको मिलेगा सिक्योरिटी क्रेडेंशियल्स। जैसे ही आप सिक्योरिटी क्रेडेंशियल्स में जाओगे, यहां पे आपको रूट के लिए सभी डिटेल्स आएगी। यहां पे एक है Multi-Factor Authentication. ओके, तो यहां पे मैं करता हूं असाइन MFA डिवाइस। अब यहां पे मैं डिवाइस का नाम दूंगा जैसे माई MFA। ओके, देखिए यहां पे हमारे पास तीन ऑप्शन है, authenticator app, security key and hardware token.
नाउ ये सभी जो है वो हार्डवेयर है, यहाँ पे ये हमारा काम फ्री में भी कर सकता है। इसके लिए हमें चाहिए एक authenticator app. Best authenticator app Google की है, तो वहाँ पे आप डाउनलोड कर सकते हो गूगल ऑथेंटिकेटर। ये गूगल ऑथेंटिकेटर ऐप अवेलेबल है एंड्रॉयड एंड आईओएस दोनों पे, तो आपको सिर्फ डाउनलोड करना है। जैसे ही आप डाउनलोड करोगे और नेक्स्ट करोगे, आपको यहाँ पे ऑप्शन होगा। अब देखिए, मैं अभी गूगल ऑथेंटिकेटर ऐप में जा रहा हूं मेरे मोबाइल से, ओके। तो यहाँ पे आपको ओपन करना है गूगल ऑथेंटिकेटर। जैसे ही आप ऑथेंटिकेटर ऐप ओपन करोगे, आपको दो ऑप्शन आएंगे, ऐड कोड और account चेंज account. वहां पे आपको क्लिक करना है ऐड कोड। जैसे ही आप ऐड कोड पे क्लिक करोगे, आपको ऑप्शन आएगा scan QR code and enter setup key. अब हमें यहाँ पे क्यूआर कोड करना है, तो यहाँ पे देखिए मैं शो क्यूआर कोड करता हूँ, मुझे क्यूआर कोड सामने आ गया और अपने मोबाइल में से भी मैं स्कैन क्यूआर कोड कर लूंगा। तो यहाँ पे मैंने क्यूआर कोड स्कैन किया। जैसे ही क्यूआर कोड आप स्कैन करोगे, आपको एक वन मिनट के लिए कोड आएगा four three one zero seven three, और उसके बाद आपको वेट करना है, एक मिनट के बाद दूसरी बार कोड आएगा वन। तो ये दोनों कोड मैंने डाल दिए हैं। अब यहाँ पे मैं करूंगा ऐड MFA. जैसे ही आपने ऐड MFA कर दिया, अब आपका रूट account जो है वो Multi-Factor Authentication के साथ इनेबल हो चुका है। अब मुझे टेस्ट करना है। Sorry sorry to interrupt you, I know that video बहुत ही इंटरेस्टिंग है, पर अगर आप ये 100 days challenge के सभी वीडियोस पूरे देखना चाहते हो तो हम आपको दो ऑप्शंस दे रहे हैं। ऑप्शन नंबर वन, हमारी वेबसाइट www.cloudfolkshub पे चाहिए, वहां पे आपको एक 100 डेज यूट्यूब चैलेंज कोर्स मिलेगा, उसको सब्सक्राइब करिए। हमारा प्राइस बहुत ही कम है, जस्ट 499 रुपीस। ये जो भी वीडियोस हम यहाँ पे यूट्यूब पे डालते हैं, वही Full Video आपको इस पर्टिकुलर कोर्स में मिलेगा। 240 वीडियोस टोटल मिलेंगे। दूसरा एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है जो हम आपको यूट्यूब के थ्रू देंगे। Now you can join our YouTube Elite Membership program as well. ये मेंबर बनने के लिए आप हमारी यूट्यूब चैनल CloudFolks Hindi पे जाइए, वहां पे एग्जैक्टली सब्सक्राइबर बटन के बाजू में आपको एक ज्वाइन बटन मिलेगा, वहां पे ज्वाइन करिए। आपको मंथली सिर्फ और सिर्फ 89 रुपीस पे करना है और ये सभी वीडियोस आपको फुल तो वहां पे मिलेंगे ही अप टू 240, और कई सारे कोर्सेज जो हम फ्यूचर में डालने वाले हैं वो सब आपको मिलेंगे सिर्फ 89 rupees per month. I hope you will join this. Thank you very much. Goodbye.